जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी अपने स्टडी ग्रुप में और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर भी करते चलिएगा। फीवर के कारण मैं परेशान था, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का। मैं ठीक हो गया हूँ तो स्टार्ट करते हैं। जितने भी बचे हुए Current Affairs है, पुराने जो बचे हुए पंद्रह सितंबर तक का Current Affairs हम लोगों ने अपडेट कर लिया था। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आगे जो बचे हुए सोलह तारीख से वन बाय वन मैं कंप्लीट Current Affairs जितने भी बचे हुए सब का सब आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। प्रोवाइड करने की कोशिश क्या, सभी प्रोवाइड करूंगा मैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुआत, ये चौथा चरण का शुरुआत की गई है। तो चौथे चरण में, चौथा चरण में जो दो हज़ार चौबीस दो हज़ार पच्चीस, दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार पच्चीस से दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक यह चलेगा चौथा चरण प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। और इस चरण में करीब बासठ हजार पाँच सौ किलोमीटर किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। हरियाणा विधानसभा को भी बंद भंग भंग कर दिया गया था, विघटन कर दिया गया था हरियाणा विधानसभा को भी, जिसका भी हम लोगों ने नहीं पढ़ा था। तो वहाँ के जो मुख्यमंत्री थे नायब सिंह सैनी, उनके सिफारिश पर राज्यपाल, हरियाणा के राज्यपाल कौन है तो बंडारू दत्तात्रेय, इन्होंने हरियाणा के विधानसभा को भंग कर दिया था। और हरियाणा में विधानसभा चुनाव जो है पाँच अक्टूबर को होने हैं और चुनाव परिणाम आएंगे आठ अक्टूबर को। आठ अक्टूबर को चुनाव होंगे। कितनी विधानसभा सीटें हैं? नब्बे विधानसभा सीटें हैं। इसे भी हम लोगों ने बहुत बार पढ़ लिया है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है तापी पाइपलाइन। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तापी पाइपलाइन क्या है? फुल फॉर्म पहले समझ लीजिए। तापी का फुल फॉर्म क्या होता है? T for Turkmenistan, A for Afghanistan, P for Pakistan और ए फॉर अपना इंडिया। ये तापी पाइपलाइन तुर्क तुर्कमेनिस्तान से होते हुए स्टार्ट होकर अफगानिस्तान, पाकिस्तान होते हुए इंडिया तक आएगी, इंडिया के पंजाब तक, इंडिया का जो पंजाब है वहाँ तक आएगी। तो कहाँ से स्टार्ट हो स्टार्ट होगा? तुर्कमेनिस्तान के गेलविनिक्स, तुर्कमेनिस्तान के गेलविनिक्स स्थान से गैस क्षेत्र है, नेचुरल गैस पाइपलाइन। ये भी याद रखिएगा किस तरह का यह गैस पाइपलाइन है, तो नेचुरल गैस पाइपलाइन है। यह तुर्कमेनिस्तान के गेलविनिक्स स्थान से होते हुए पंजाब के फाजिकला फाजिकला नामक स्थान तक यह आएगी। इस पाइपलाइन की लंबाई करीब अठारह सौ चौदह किलोमीटर है। अठारह सौ चौदह किलोमीटर करीब यह लंबा है। चलिए नेचुरल पाइपलाइन है, नेचुरल गैस पाइपलाइन है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए नेचुरल गैस से ट्रांसफ़र की जाएगी तुर्कमेनिस्तान से होते हुए अफगानिस्तान, पाकिस्तान सबको शेयर करते हुए इंडिया तक पहुंचेगी यह गैस, नेचुरल गैस। चलिए ये देख लिए, ये जम्मू कश्मीर में भी चुनाव चल रहे हैं, जिनका तीन चरण में जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव चल रहे हैं, अठारह सितंबर, पच्चीस सितंबर और एक अक्टूबर को। चुनाव जो परिणाम आएंगे आठ अक्टूबर को वहाँ भी आएंगे और हरियाणा में पाँच अक्टूबर को होंगे और चुनाव परिणाम आठ अक्टूबर को ही आएंगे हरियाणा के भी, दोनों ही के आठ अक्टूबर को ही चुनाव परिणाम आएंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। फिज, फिज का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन। जो भी इंटरनेशनल हॉकी टूर्नामेंट होते हैं, खेल होते हैं, ये फिज द्वारा आयोजन किया जाता है। तो इसके अध्यक्ष, अध्यक्ष क्या कार्यकाल बढ़ाया गया है मोहम्मद तैयब जी इकराम। मोहम्मद तैयब इकराम ये फिज के अध्यक्ष थे, इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है, दूसरा कार्यकाल इनका होगा मोहम्मद तैयब इकराम का। फिज के यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अध्यक्ष बनने वाले एकमात्र भारतीय हैं नरेंद्र बत्रा। और नरेंद्र बत्रा के स्थान पर ही मोहम्मद तैयब जी सॉरी मोहम्मद तैयब इकराम पहली बार वो फिज के अध्यक्ष बने थे, जो पहले कार्यकाल के दौरान। बाईस में मोहम्मद इकराम, मोहम्मद तैयब इकराम नरेंद्र बत्रा के स्थान पर ही फिज के अध्यक्ष बने थे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है काकाडू संयुक्त बहुपक्षीय युद्ध अभ्यास। यह कहाँ किया जा रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया द्वारा यह आयोजन किया जाता है। यह नौसैनिक अभ्यास है। सात सितंबर से बीस सितंबर के बीच आयोजन किया गया था ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में दो हज़ार चौबीस में। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है रंगीन मछली एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया भुवनेश्वर में, उड़ीसा के भुवनेश्वर में लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? तो राजीव रंजन सिंह, इनका राजीव रंजन सिंह इनके द्वारा लॉन्च किया गया है। इनका उपनाम है लल्लन सिंह, इन्हें भी ध्यान रखिएगा। मत्स्य, ये कौन किस विभाग के मंत्री हैं? तो मत्स्य पशुपालन डेयरी मंत्री हैं। और ये रंगीन मछली में क्या किया जाएगा, किसकी जानकारी दी जाएगी? तो इस रंगीन मछलियाँ जो होती है, सजावटी मछलियाँ जो होती है, एक्वेरियम में, एक्वेरियम में जो मछलियाँ रखी जाती है सजावट के लिए घरों के अंदर, तो उसकी मछली, उसी मछलियों की जानकारी इस एप्लीकेशन में दी जाएगी। उस तरह से उन मछलियों को किस तरह से पालन किया जा सकता है, किस तरह से उसे देखभाल करना चाहिए हम लोगों को। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, हम लोगों ने पढ़ा था सेवेंटी नाइन संयुक्त राष्ट्र महासभा का आयोजन किया जाएगा और इसके जो अध्यक्ष बने हैं फिलेमान यांग, जो कि कैमरून स्टेट के, कैमरून कंट्री के, कैमरून के हैं फिलेमान यांग, ये हम लोगों ने पढ़ा था। तो यहाँ हम लोग पढ़ेंगे कि इस सेवेंटी नाइन संयुक्त राष्ट्र महासभा में फिलिस्तीन को, फिलिस्तीन को पहली बार शामिल करने की मंजूरी मिल गई है, शामिल किया जा, किया गया है फिलिस्तीन को। तो इसे भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि फिलिस्तीन को बहुत सारे यूरोपीय कंट्री है उसे इस कंट्री नहीं मानते हैं, परंतु इसे संयुक्त राष्ट्र के महासभा में, जनरल असेंबली में शामिल किया गया है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। तो ये ध्यान रखिएगा कि 79 जो महासभा है, जनरल असेंबली है, इसके अध्यक्ष कौन है? तो फिलेमान यांग है। किस कंट्री के हैं? तो कैमरून के हैं। कैमरून के ये प्रश्न इस तरह से बनता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। एनिमी प्रॉपर्टी एक्ट 1968 यानी कि शत्रु संपत्ति अधिनियम 1968 के तहत उत्तर प्रदेश सरकार पाकिस्तान के जो पूर्व राष्ट्रपति थे परवेज मुशर्रफ, उनकी संपत्ति जो बागपत में, उत्तर प्रदेश के बागपत जिला में स्थित है, करीब तेरह बीघा जमीन है, तेरह बीघा जमीन है, उसे जब्त करेगी और जब्त करके नीलाम भी करेगी। जो सबसे ज़्यादा बोली लगाएंगे वो ज़मीन उसके नाम हो जाएगी, वो ज़मीन उनके नाम से रजिस्ट्री हो जाएगी। परवेज मुशर्रफ के परिवार 1965 के समय, 1965 के बाद पाकिस्तान में जाकर सेटल हो गया, वहीं का नागरिक, नागरिकता ग्रहण कर ली। इसलिए ऐसे लोगों की जो संपत्ति है उसे शत्रु संपत्ति अधिनियम के तहत रखा जाता है। उसके तहत सरकार जब्त करती है और फिर उसे नीलाम कर देती है। शत्रु संपत्ति, उसे शत्रु माना जाता है ऐसे नागरिकों को। चलिए, शत्रु देश में जाने वाले नागरिकों को, यानी कि चाइना हो गया, पाकिस्तान हो गया, ऐसे देशों के। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एसएसबी के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं, नए डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं एसएसबी के अमित मोहन प्रसाद। अमृत मोहन प्रसाद बनाए गए हैं नए डायरेक्टर जनरल एसएसबी के। और दलजीत सिंह चौधरी जो एसएसबी के हम लोग एसएसबी के डायरेक्टर जनरल थे, हम लोगों ने पढ़ा था, इन्हें बीएसएफ का डायरेक्टर जनरल बना दिया गया था। बीएसएफ के ये है, ये से भी ध्यान रखिएगा, दोनों साथ में है इसलिए दोनों को रिवाइज कर लेते हैं हम लोग। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है वर्ल्ड ओजोन डे, वर्ल्ड वजन दिवस कब मनाते हैं? तो 16 सितंबर को मनाया गया है। 16 सितंबर, 16 सितंबर को मनाया गया है वर्ल्ड ओजोन दिवस। वर्ल्ड ओजोन दिवस। ओजोन की परत किस वायुमंडल के किस लेयर में पाई जाती है? वायुमंडल में किस मंडल में पाई जाती है? तो नीचे से अगर हम जाते हैं, ये अर्थ है, मान लीजिए ये अर्थ है, नीचे से हम ऊपर जाते हैं तो नीचे होता है 0 से 12 किलोमीटर के करीब में होता है ट्रोपोस्फेयर, उसके बाद होता है स्ट्रेटोस्फेयर, उसके बाद होता है मेसोस्फीयर, उसके बाद होता है थर्मोस्फीयर, उसके बाद होता है एक्सोस्फीयर। एक्सोस्फीयर 0 से 12, 12 से 50 किलोमीटर के करीब, 12 से 50 किलोमीटर के करीब होता है स्ट्रेटोस्फीयर। मीसोस्फीयर होता है 50 से 80 किलोमीटर के करीब में होता है और 80 से 400 किलोमीटर के करीब होता है थर्मोस्फीयर।
थर्मोस्फीयर को हम लोग आयनोस्फीयर भी कहते हैं। और 400 से ज़्यादा ऊपर के स्फीयर को जो होता है वो एक्सोस्फीयर होता है, इसे स्पेस भी कहा जाता है। स्पेस की काउंटिंग हम लोग कब कहते हैं? कर्मन रेखा के ऊपर स्पेस हम लोग कहते हैं। कर्मन रेखा कहाँ होती है, कितनी? कर्मन रेखा की ऊंचाई धरती से, हमारे अर्थ से 100 किलोमीटर होती है, करीब 100 किलोमीटर कर्मन रेखा, कर्मन लाइन जिसे कहते हैं, इसे भी ध्यान रखिएगा। चलिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट था सभी के सभी। आशा करता हूँ आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा। अब स्वस्थ सही है, अब रेगुलर वीडियो आएगी, आशा करता हूँ स्वस्थ मैं रहूँगा और रेगुलर वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कर पाऊँगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ और आप सबकी सफलता की मंगल कामना के साथ मिलते हैं फिर नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।